स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जॉन अब्राहम की सत्यमेव जयते और अक्षय कुमार की गोल्ड बॉक्स ऑफिस पर एक साथ रिलीज हुई। दोनों ही फिल्मों ने पहले दिन शानदार प्रदर्शन किया। हालाँकि अक्षय कुमार शायद इस टकराव से खुश नहीं हैं क्योंकि उनकी फिल्म को जॉन अब्राहम की फिल्म ने काफी हानि पहुंचाया है। जी हां, आप सभी ने सही सुना, फिल्म सत्यमेव जयते ने उम्मीद से कई ज्यादा बेहतर प्रदर्शन किया है। भारत के 2200 स्क्रीन्स पर रिलीज होने वाली इस फिल्म की सुबह के शोज में 45% ऑक्यूपेंसी देखी गई। इस फिल्म को स्ट्रॉन्ग कंटेंट और दर्शकों द्वारा मिली अच्छी रिव्यू का काफी ज्यादा फायदा हुआ है। सत्यमेव जयते में एक मसालेदार फिल्म की सभी चीजें एक्शन के लिए जॉन अब्राहम, अभिनय के लिए मनोज बाजपाई, आइटम सॉन्ग के लिए हॉट नोरा फातही और एक से बढ़कर एक डायलॉग है। जॉन अब्राहम की इस एक्शन क्राइम थ्रिलर फिल्म ने पहले ही दिन 18 करोड़ की कमाई कर ली है। ट्रेड पंडितों की माने तो फिल्म को अच्छी रिव्यू का फायदा लगातार मिल रहा है तो ये फिल्म इस हफ्ते 50 करोड़ की कमाई आराम से कर लेगी। सत्यमेव जयते जॉन अब्राहम की वो खोई हुई फेम वापस लाने में पूरी तरह सफल हो गई है और उम्मीद है कि ये फिल्म 100 करोड़ की क्लब में शामिल होगी।